हेलो गाईज जैसा कि आप लोगों ने बहुत सारी वीडियो देखी होंगी एने रुद्धा चारजी की तो मेरे पास एक वीडियो आया जिसको मैंने देखा एंड वीडियो मुझे काफी अच्छा लगा मुझे लगा आप लोगों साथ इसको शेयर जरूर करेंगे तो मैं इस के लिए जी वो सुनाना चाहूँगा गुरू की भक्ती गुरू की शक्ती गुरू से मिला है ज्न्गुरू को पूजु भगवान से पहले गुरू को करूं प्रणाम म कुश है प्रदीब को नहीं है प्रदीब ये जैय स्रीकृष्णा गुर्धा जैय स्रीकृष्णा गुर्जी मेरे कोशन है पूछ को नहीं पार है बोलो बेटा गुरुजी गुर्जी में को यह कहना है मैं बाहर था तो मैं भगवान की पूजा तिलसे करता था गुर्जी जब सब्सक्राइब पूजा करनी पूजा करनी छूट गई जी गुर्जी कोई बात नहीं फिर स्टाट कर देना गुरुजी, भगवान से विश्वास ही उठ गया मेरा गुल, गुरुजी गुजँ आप ठीक कह रहे हैं, अपनी जगा सही हैं भगवान से विश्वास उठ गया अभी वो विश्वास बापिस आ जायेगा उसकी चिनता मत करिए ये बताएए कि विश्वास क्या उठ गया गुरुजी हमारी माता सिरी ने जागरण कराये था जागरण? जी गुरुजी ठीक है तो जागरण कराने के वाद माता सिरी एक्सपायर हो गई आपके माता एक्सपायर हो गई जी गुरुजी क्या हो गया उनको? उनको उप्री चक्कर हो गया ता गुरुजी चक्कर आ गया अधर किसी करा दिया किसी ने आधर किसीनeking अगया ऐसी होते है तो पंदवन करे है आपके प्रुजी यहर साथ में नहीं है उनका फोन आये तो दो बार उसके बाद से तो जब लब मेरिज कर ली शादी कर ली तो साधी के बाद फिर क्या हुगा गुजी क्या नाम गवाही खिलाप हो गए उनकी उसके भाई से रड़ाई थी अच्छा तो आपकी पत्नी ने गवाही खिलाप में दे दी आपके जी गु ओ लेके गई ते अच्छा जबर जश्टी मेरे सादी की जी गुरुजी तो फिर कितने वर्ष की सजा हुई आपको जी गुरूजी आजीवन की सजा हुई आजीवन मतलब 20 साल जी गुरुजी तो बेटा क्यों भाग के साधी करते हो माब करेंगे ना साधी क्या जल्दी थी गुरुजी मैंने बता के करी थी घर में साधी तो जब बता के करी थी तो व्यवस्थित होती मंडब गड़ता हल्दी चड़ती तेल चड़ता और व्यवस्थित बारात जाती भागने की क्या जरूरत थी गुरुजी आरा समाज से गरी थी गुरुजी किसी समाज से की हो पर भागने की क्या जरूरत थी बेटा साधी जैसे सब की होती है नॉर्मल ही वैसे हो नहीं थी बारात के साथ गुरुजी वहीं पर रहती थी ना पांस साल से मही रह रही थी हो लड़की? हाँ जी हरियाना मही रह रही थी हो तो आप साधी कर ली उससे जी गुरुजी तो वो आपको चाहती थी आप उसको चाहते थे नहीं गुरुजी दोनों चाहते थे एक दूसरे को तो फिर बाद में तो वो पलट गई झी गुजी यहां पर लेका आगो से मारा पीटी करी इसले सो ले फलट गी इलाय आपने मारा पीटी भी कर तona हिसी आपने पिलट गी इए है अच्छा को आपको आपकी बेटी होगी में और वह भाग जाए तो आप उससे अच्छा कहोगे आपका बेटा कल को जब आप बड़े होंगे शादी होगी बेटा होगा बेटा भाग जाए आप उसे अच्छा कहोगे फिर जब आप अपने बेटे को भागते हुए अच्छा नहीं कहोगे तो आप भी तो किसी के बेटे हैं भाग कर आपको कोई अच्छा क्यों कहेगा आप नहीं भागना आगे से गलती की है भगवान ने जल्दी से आपको मुक्त करें आप ये कह रहे हैं भगवान से विश्वास उठ गया क्यों उठ गया विश्वास क्योंकि मा मर गई जी गुरुजी अच्छा ये बताओ क्या मा आपकी कभी ना मरती बात तो से है जी अभी तो बहुत उमर थी उनकी गुरुजी कितनी उमर थी 34 34 34 34 साल की उमर में वो एक्सपायर हो गई जी गुरुजी बेटा कुछ बच्चों की मा तो पैदा करते ही मर जाती है कुछ लोगों की माँ जब बच्चा दस साल का होता है तम मर जाती है बेटा संसार का नाम है मरत्यू लोक इस संसार में जो आया है मरने के लिए आया है एक आदमी का नाम बताओ जो ना मरे बताओ हम लिख ले बताओ किसका नाम लिख ले जो कभी ना मरेगा बताओ कौन नहीं मरता ये म्रत्यू लोग है यहां जो आया है आप भी मरोगे हम भी मरेंगे सम मरेंगे फिर किसी की मा तो जनम देती मर जाती है तो क्या भगवान को इसम भगवान का कसूर नहीं है बेटा भगवान का धन्यवाद दो हो सकता है तुमारी मावी तभी उसकी मौत थी कि जब तुम पैदा हुए तभी मर जाती तो क्या कर लेते फिर भी तुम्हें इतने साल तक लाड़ प्यार करने के लिए मा रही और जब तुम बड़े हो गए तो मा को लगा मेरा कारे पूरा हो गया भगवान की क्रिपास से तुमारे साथ इतने टाइम तक रही इसके बाद जहां से आई मा वहाँ चलीगी मृत्चूलो के आना जाना लगा है आया है सुझाएगा राजा रंग फकीर एक सिंगासन चड़ चला एक बना जंजीर जी गुरुजी तो भगवान को इसमें भगवान का क्या दोसे ये बताओ गुरुजी मैं तो कावड भी लेका आया हूं बारते नहीं कावड लाओ बेटा अच्छा ये बता तुम कावड लाए तुम भक्ती करते हो तुम पूजा करते हो इसका मतलब क्या है कि तुमारे घर में कभी कोई मरे ही ना भगवान की सेवा करने वाले के अच्छा बताओ भगवान स्री कृष्ण के सगे भांजे की मरत्यू हो गई महा भारत में अभी मन्यू नाम था अभी मन्यू मर गए भगवान स्री कृष्ण की बहन है सुभद्रा सुभद्रा के बेटा है अभी मन्यू सगे भांजे है बहन का बेटा मर गया भगवान का अब भगवान क्या नहीं कर सकते थे गुरु जी का पुत्र मरा तो जिंदा करके लोटाया तो क्या बेहन का बेटा जिन्दा नहीं कर सकती थे द्रौपधी के पाँच बेटे मर गए कितने बेटे अश्वथामा ने मार दिया पाँच बेटों को तो अरजुन का भी बेटा मरा महा भारत में अश्वथामा के हाथों भगवान के सगे भांजी अभी मन्यू मर गए तो ये मरत्यू लोक है साहाव यहां 16 साल 18 साल का लगवाग 18 से 20 साल की उमर में अभी मन्यू की मरत्यू हुई तो मर गए अब इसका मतलब यह दुरापदी थोड़ी यह बोलती कनया तो हमारे पांच बेटे मर गए अब हम तुमारी पूजा नहीं करेंगे अब विश्वास नहीं रहा अरे भाई मरत्यू लोक है भगवान लाख उपकार करते हैं हम पर लाख अच्छाई करते हैं हम पर तब तो हम भगवान का धन्यवाद नहीं देते और कुछ हमारे मन का ना हुआ अनकूल ना हुआ तो हम शिकायत करते हैं कि भगवान ने ऐसा कर दे अब तो भगवान की पूजा नहीं करेंगे अब तो भगवान को नहीं मानेंगे भगवान ने जब कुछ दिया जब मान थी तुमारी तुमारी पास तो क्या इसका धन्यवाद दिया था आपने के भगवान तेरा धन्यवाद कि तूने मिझे मा दी पिता दिया परिवार दिया जब नहीं है तो शेकायद पहले होती है लोगों की कि ये क्यों नहीं है जब था तो धन्यवाद कौन देता है भाई यदि आपने धन्यवाद नहीं हर व्यक्ति अपने करमों से जनम म्रत्यू पाता है, भगवान दोस्य नहीं होते, है ना, तो भगवान को मानोगे, विश्वास करोगे, जी आप से तीन दिन से कता सुने हैं गुल जी तो जब से विश्वास होने लगा, होगा, सत्संग ही आउशदी है, सत्संग किया करो, वि विडियो कापी अच्छी थी, और एक चीज जो मुझे वीडियो को देख के समझ में आया, वो यह मैंने देखा कि जिकते भी जेल में लोग के, उनके लिए सत्संग हो रहा था, तो बेसिकली उसी में से एक लड़का था, जिसने अम तबी अपनी सारी बात बताए, एंड व अब लग जाता है, यह जाता है बहुँत साई थी और भले बहुत सारे विडियो में मैं गुरु जी से रिलेट करों ना करूं पर हाँ इस वीडियो में मैं उनकी बातों से जरूर रिलेट कर रहे हूं कि वाकई में यह बात सही है कि अगर किसी की डेथ हो जाती है या कुछ ऐसा हो जाता तो इसका मनलब यह नहीं है कि भगमान को आप उसके लिए दोशी ठहरा है क्योंकि हर किसी इंसान की जितनी एज है जैसा कि मैं मानते हूं कि सारा कुछ फिक्स है तो जातर मोस्ति लोग यह मानते हैं कि नियती है भविश्य है तो हम लोग भी मानते हैं कि हर चीज़े फिक्स है तो कब किसी डेथ होनी है यह फिक्स है इसे ना कोई चेंज कर सकता है ना कोई इसे बदल सकता है तो इसलिए लोगों को ये वीडियो कैसी लगे मुझे कमेंट में जरूर बताना